कि या इलाही बख्ष दे सईयद को रोजे हश्र तू मसूद बहराई सेहन का स्वाल यह है कि इनकी शौप है तो इसके अंदर जब कोई समान वगीरा खरीदने के लिए लोग आते हैं तो कभी कदार ऐसा होता है कि बिल्स हो है वो ज्यादा पैसो का बनवाते है क्योंकि उन्ह पीछे कहीं दिखाना होता है और ऐसा मामला आजकल चलता अब यह लोग फैक्टरी कंपनी के अंदर जब इंप्लॉई होते हैं वो कहीं से समान लेते हैं तो उस पर जो है एक्स्ट्रा बिलिंग कराते हैं दस रुपए के समान को पंदरा का कराते हैं यह दो-चार समान एक् पंदरा का कर दिया जाए तो इस तरह उसका तलब करना और इनको उस पर ज्यादा बनाकर बिल देना ही जाए जयने चाहिए पहरी बाप तो जो शक्स ऐसा करता है यानि फैक्टरी वाउनर के साथ या अपने ऑफिस के बास के साथ कि को कोई समान के ज्यादा बिल बनाते हैं और एक्स्टर रकम वसूलते हैं तो ये रकम जो है वो उनके हक में बिलकुल हराम है और इसका जो है वो वापस उसके मालिक को वाजिब रिटन कर देना फर्ज है तो इसका ख्याल रखना चाहिए जिन लोगों ने ऐसे जूट बोल कर ये दोके से रकम ली है उनको वापस उस क गुना और नजाइज है क्योंकि ये दूसरे के गुना पर मदद करने वाली बात है दूसरे के धोके में शामिल होने वाली बात है और दूसरे के धोके में मदद करने वाली बात है तो अगर कोई समान 20 रुपे का है और समान वाला आपसे कहता है कि इसका बिल जो है ना 20 के बदले 35 का कर दो या 30 के बदले 40 के कर दो तो ये आपको भी कहने जूटी तेहरीर लिखने पर मजबूर करना है क्योंकि जो समान आपने खुद जो है वो 50 रुपए का दिया है और उसके जब आप कागस पे रेट लिखेंगे कि मैंने समान 60 का बेचा है तो आप भी तो इस तर कबीर화 है यानि बड़ा जुर्म है तो जाहिए कि ये और दूसरा ये कि सामने वाले जो गुना कर रहा है उसकी गुना करना ये भी खुद केंदर एक गुना है दूसरे की गुना करने के लिए quran ने मना किया तो जाहिए कि ये दोनों काम जो है वो नाजाइजए ना तो बि और से बनवा लेगा तो जाईर एक कस्टुमर चला जाएगा बंदे के नसीब की रोजी नहीं जाएगी उसकी रोजी रोटी जितनी लिख़्ी है उसको अतनी मिलनी ही मिलनी है उससे ना सही दूसरे से सही तो अल्ला तबारक बताले की जात पर गोई इत्बार रखना चाहिए कि रोजी देने वाले की जात अल्ला की जात है उसके सिवा कोई कस्टूमर ऐसा नहीं कि अगर कोई नसीब में नहों तो बंदा नहीं देगा रोजी रूटी के अंतिसाम बंदेगी हो ही जाता है जूड़ बोलने से बंदा क्या करेगा चार पेसे जादा कमा जरूर लेगा लेकिन उसको बाकी नहीं रख सकता चार पेसो को तो इसलिए अगर कोई ऐसा मामला है कि कहते हैं कि जादा बिल बना हुई है जादा चीज़ एड़ कर तो साफ मना कर देंगा जितने का समाने वही ब बोलके करते हो शरम नहीं आती अपने बीबी बिच्चों को जाइस खिलाओ क्यों इसके बिल बढ़वाते हो सकता उसको भी शरम आजा और वो जो है वो बन वाले तो उसको भी नेकी की दावत दे देंगे तो चलेगा बाकी किसी के कहने पर कीमत को बढ़ाना नहीं चाहिए अगर दुकान पर बैठने वाले घर के फैमिली मेंबर दूसरे ऐसा करते हैं तो उनको भी ताकीद कर देनी चाहिए कि कागज के ओपर भी जूट की जूटी कीमत लिखके गुना में मदद ना की जाए कब से अपनी खताओं का शुमारा जाएगा